हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद, वंदे मातरम। प्यारे साथियों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं काफ़ी ज़्यादा अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आप सभी को पता है रेलवे पुलिस फोर्स यानी आरपीएफ के अंदर आप सभी की एक जो वैकेंसी निकाली गई थी उसके एग्जाम डेट को लेकर लगातार अपडेट आ रहे हैं सोशल मीडिया के माध्यम से, चाहे वो यूट्यूब हो, इंस्टाग्राम हो, फेसबुक हो या व्हाट्सअप ग्रुप हो, सबके माध्यम से आप सभी को अपडेट मिलता रहता है कि कोई कभी कोई एग्जाम डेट वायरल की जाती है, कभी कुछ वायरल किया जाता है। तो ऐसे ही एक एग्जाम डेट निकाली है आरपीएफ की तरफ से कि क्या वो ठीक है या नहीं, इसके बारे में बात करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, तो वीडियो को पूरा देखना मेरे भाई, क्योंकि हम देखो एक सेलेक्टेड स्टूडेंट है और एक सेलेक्टेड स्टूडेंट की बात यही होती है कि मैंने भी एग्जाम पास किए काफ़ी सारे, तो आपको एक गलत रास्ते की तरफ मेरा मेरा जो ले जाने का मतलब है बिल्कुल नहीं बनता है। गलत रास्ते पर आप ना जाएं, यही मेरा मोटिव है कि मैं आपको अच्छे रास्ते की तरफ ले जाऊं और आपको वहां ले जाऊं जहां मैं खुद हूं। ठीक है, मेरा मोटिव यही रहता है हमेशा। और इसके लिए आपको दोस्तों करना क्या रहेगा वो मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा। और आपको थोड़ा सा दोस्तों मैं एक यहाँ पर सूचना भी देने वाला हूं कि आप सभी को थोड़ा अलर्ट रहना है, कुछ फर्जी तरीके से यूट्यूब पर आपका पागल बनाया जा रहा है, उससे भी आपको बचना है। चलिए फ्रेंड्स, जानते हैं इस वीडियो के अंदर। सबसे पहले दोस्तों मैं अपनी बात करूं तो मेरा दोस्तों काफ़ी जो मल्टीपल एग्जाम है वो निकले हुए हैं, क्वालिफाई किए हुए हैं मैंने। यहाँ पर यहाँ पर आप देखेंगे मेरा नाम प्रिंस कुमार है और यहाँ पर पहली लिस्ट में आप नाम देख सकते हैं, पहली लिस्ट में यानी पहले एग्जाम को क्रैक किया हुआ है। ये दूसरी लिस्ट में आप नाम देख सकते हैं, दूसरी लिस्ट में मैंने एग्जाम का पास किया हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। ठीक है, दूसरी लिस्ट भी आप चेक कर सकते हैं। ये तीसरी लिस्ट आप देख सकते हैं, तीसरी लिस्ट में मैंने दोस्तों एग्जाम क्वालिफाई किया है यहाँ प्रिंस कुमार। ठीक है, पिताजी का नाम भी आप देख सकते हैं यहाँ पर। और ये चौथी लिस्ट में आप नाम देख सकते हैं। ये नाम मैं क्यों दिखा रहा हूं आपको, इसका रीजन बताने वाला हूं, ध्यान से समझ लेना। कैसे, जैसे मैंने एग्जाम पास किए ना भाई, जब मैं इतने सारे एग्जाम क्वालिफाई कर सकता हूं तो आपका एक सिंगल एग्जाम क्वालिफाई नहीं करा सकता। इसके लिए मेहनत बहुत ज़्यादा लगती है। मैंने आप सभी लोगों के लिए एक रणनीति तैयार कर दी है। कैसे, जो नोट्स मैं अपने लिए बनाता था खुद के लिए, वो नोट्स मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ। जिन लोग नोट्स से पढ़ के मेरा खुद का सिलेक्शन हुआ है वो नोट्स मैं आपको दे रहा हूँ। और मैंने गारंटी ली है कि अगर आपने ये नोट्स पढ़ लिए ना, हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है, ये ये हिंदी का है और इंग्लिश का भी मैंने तैयार करा दिया है। ये नोट्स मैं आपको दे रहा हूँ। कैसे, अगर आप चाहते हैं कि आपका भी सिलेक्शन आरपीएफ के अंदर हो जाए तो ये मेरे खुद के नोट्स पढ़ लीजिए। मैं आपसे बोलता हूं कि आपको कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, यहीं से आपको same to same question exam में देखने को मिल जाएंगे। ठीक है मेरे भाई, और पढ़िए वही जो एग्जाम में आए, ठीक है, फालतू का नहीं पढ़ना है। अब आपको देखो पाँच सौ रुपये के जो नोट्स हैं मात्र नाइन्टी नाइन में मिल रहे हैं, जिसको भी चाहिए ले सकता है। नोट्स के लिए आपको व्हाट्सअप पे आना है, इस नंबर पर मैसेज करना है। नंबर एक बार ध्यान से देख लेना मेरे भाई, मैं आपको अभी दिखाने वाला हूँ कैसे आपके साथ फर्जी तरीके से कुछ लोग आपको दोस्तों आपकी ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ खिलवाड़ कर रहे हैं। तो प्लीज़ नंबर देख लेना एक बार, यही नंबर है हमारा six three nine six four five three five.
और नाम से सर चेक कर लेना, प्रिंस कुमार आना चाहिए। जब आप किसी को पेमेंट करें वहाँ प्रिंस कुमार का नाम आता है तो ठीक है, वरना वो फेक है, फिर वो आपका पागल बना रहा है। और सौ परसेंट सिलेक्शन की गारंटी मिल रही है इस पीडीएफ से बाहर कुछ भी नहीं। और जो कंधों पर आप स्टार देख पा रहे हो, ये कंधों पर आपके भी लगेंगे अगर आप मेहनत करते हैं हमारे साथ। तो जिसको भी चाहिए भाई नोट्स ले सकता है। मैंने आप लोगों के लिए पूरी मेहनत तैयार, पूरी मेहनत से नोट्स तैयार कर दिए हैं 2024 के लिए, और सभी सब्जेक्ट के मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस सभी के लिए आपको मिल जाएंगे। और जिसको चाहिए अभी इस नंबर पर मैसेज कर सकता है। ये नंबर हमारा अभी व्हाट्सअप पर चालू है और इस पर अभी आप मैसेज कर लीजिए, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। और इसके अलावा बात करते हैं, अब देखिए जैसे मैंने आपको दिखाया था कि पाँच सौ रुपये के नोट्स मात्र निन्यानवे रुपये में, और ऐसे एक नमूना यूट्यूब पे आ चुका है जो भी ऐसे ही नोट्स बेच रहा है। यहाँ पर आप देखिए बहुत ज़्यादा दोस्तों मैं देख रहा हूँ इस, इस नमूने को काफ़ी टाइम से देख रहा हूँ मैं, लंबे टाइम से। अभी इसकी बहुत बड़ी फिल्म चल रही है, बनाने वाला हूँ। देखो अभी क्या होता है इसके साथ। ये समझ रहा है कि मैंने पढ़ाई लिखाई छोड़ दी है और मैं आप यूट्यूब पर धंधा करूँगा बहुत बढ़िया वाला और लोगों को पागल बनाऊंगा और ऐसे ही जो है पैसे कमाऊंगा। बेटा ज़्यादा दिन नहीं चलने वाला तेरा धंधा, रुक जा अभी, ठीक है। तो देखो RPF CONSTABLE 2000 ये पीडीएफ बेच रहा है मैथ जीएस रीजनिंग की, ठीक है। और देखो अंकित सर का, ये अंकित सर का फोटो लगा के बेच रहा है अपने यहाँ पर कि पाँच सौ रुपये में ले जाओ। ऐसे नमूनों से दूर रहना है मेरे भाई, पहले बता देता हूँ, ऐसे नमूने से दूर रहना है। और ये जो है पीडीएफ बेच रहे हैं ना यहाँ पर अपना सौ रुपये का, इनका पीडीएफ खोल के देख लेना। अगर आपका एक सिंगल एग्जाम में, आपका बोल रहा हूँ कांस्टेबल का एग्जाम तो छोड़ दीजिए, अगर आपका सौ में से दोस्तों दस नंबर भी आ जाए ना तब बता देना, क्योंकि पूरा डिट्टो दोस्तों ये जो है यहाँ पर किताब में से छाप देते हैं, नोट्स बन गया। इनको ये तमीज नहीं है कि कहाँ से एग्जाम पास होगा कहाँ से नहीं होगा। अगर इस भाई ने अगर एक भी एग्जाम पास किया हो ना तो यूट्यूब पर दिखा देना कि मेरा इतने सारे एग्जाम क्वालिफाई हो चुके हैं। मेरे भाई ये सिर्फ हमारा कॉपी है। यहाँ पर मैंने देखो बताया था अभी कि पाँच सौ रुपये की पाँच सौ की पीडीएफ मात्र इतने में ये सब कॉपी कर रहे हैं और ऐसे लोगों से बढ़ना है। और एक इतने बच्चे इंसान का फोटो लगाकर दोस्तों अपना बिजनेस कर रहे हैं कि इन्हें शर्म आनी चाहिए, कहीं डूब मरना चाहिए इन लोगों को जो इतना अच्छे इंसान अंकित भाटी सर का, क्योंकि अंकित भाटी सर ऐसे पीडीएफ नहीं बेचते हैं, अपने खुद के चैनल में बेचेंगे या इसके चैनल में बेचेंगे, खुद बताइए आप। तो ऐसे नमूनों से आपको दूर रहना है, क्योंकि यहाँ से आप सिलेक्शन तो दूर, यहाँ पर आप अपनी ज़िंदगी का दोस्तों एक अच्छ-, एक यहाँ पर सौदा कर रहे हैं, क्योंकि आपको पता है एक लिमिटेड टाइम मिलता है एग्जाम की तैयारी के लिए। तो ऐसे लोगों से, ऐसे मूर्ख लोगों से आपको दूर रहना है, ठीक है। और कभी भी ऐसे लोगों को पेमेंट नहीं करनी है, इस बात का ध्यान रखना है, क्योंकि ये लोग सिर्फ आपका पागल बना से पागल बना रहे हैं और इसके अलावा कुछ भी नहीं, ठीक है। तो देखिए ये है वो एग्जाम डेट जो काफ़ी तेज़ी से वायरल चल रही थी कि आर उन्नीस दिसंबर से होगी RPF CONSTABLE प्रतियोगी परीक्षा। ये दोस्तों बिलर है काफ़ी ज़्यादा, ठीक है, बिलर है काफ़ी ज़्यादा। तो ये है क्या आखिर, ये दोस्तों 19 दिसंबर तक क्या परीक्षा रियल में होने वाली है? ये न्यूज दोस्तों मेरे एक स्टूडेंट ने ही मुझे सेंड की है, ठीक है। लेकिन इसके बारे में दोस्तों आप सभी को बता देता हूँ कि ये पूरी तरह दोस्तों सही है गलत है, आप खुद ही समझ जाएंगे। इसके बारे में दोस्तों मैं अभी आप सभी को क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों जब हमने इस न्यूज़ की काफ़ी मतलब काफ़ी अच्छे से जानकारी निकाली, काफ़ी मतलब इसका जांच करने की कोशिश की आखिर ये क्या चीज़ है, तो मेरे सामने दोस्तों सारी चीज़ें यहाँ पर आ गई। यहाँ पर आप देखेंगे मेरे भाई, यहाँ पर आपको सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। यहाँ लिखा हुआ है देखो एनडीटीवी के ऑफिशियल वेबसाइट पे मौजूद हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे एनडीटीवी कोई छोटी मोटी वेबसाइट तो है नहीं। इसी के रिगार्डिंग मुझे एक न्यूज़ मिली, एक आर्टिकल मिला जहाँ पर लिखा हुआ था कि RPF constable SI exam pattern, यहाँ जानिए कांस्टेबल और सब इंस्पेक्टर परीक्षा का पैटर्न 19 दिसंबर से होगी परीक्षा। उन्होंने भी सेम यही लिखा हुआ था जो वहाँ पे लिखा हुआ था। तो मुझे पता चला कि 19 दिसंबर से कैसे हो सकती है, क्योंकि अभी तो एग्जाम डेट कुछ है नहीं, ना ही ऑफिशियल वेबसाइट पर है। तब पता चला कि ये आर्टिकल कब का है। यहाँ पर आप देखिए ये आर्टिकल है 15 नवंबर 2018 का, यानी कि दोस्तों आप समझ सकते हैं कि 15 नवंबर 2018 का आर्टिकल है। और ये देखिए दोस्तों पुरानी न्यूज है ये, यानी RPF constable and sub inspector की जो पदों की भर्ती परीक्षा है वो 19 दिसंबर से आयोजित करेगा। परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड 9 दिसंबर से जारी किए जाएंगे। और यही चीज़ देखो आप देखो 9 दिसंबर से एडमिट कार्ड है, 19 दिसंबर से दोस्तों एग्जाम है। यानी इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि ये 2018 की दोस्तों न्यूज़ की बात कही जा रही है, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर पदों की संख्या कितनी है, आठ हज़ार छः सौ उन्नीस है और सब इंस्पेक्टर के 1120 पद है। ठीक है, तो ये इस बात पर बात की जा रही है। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं, आ, ये देखो तो 19 दिसंबर से परीक्षा शुरू हो रही थी और 2018 की दोस्तों ये ये अपडेट है। यहाँ पर आप देखेंगे, देखो ये यहाँ पर आप देखेंगे 2018 का अपडेट है। मैं इसका आपको एक और प्रूफ दिखा देता हूँ जहाँ से आप समझ सकते हैं। ठीक है, तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ से आपको ज़्यादा आइडिया हो जाएगा एक बार कि ये चीज़ ये चीज़ रियल है या क्या है। जो अभी एक आपने देखा था एक पेपर कटिंग जो वायरल की जा रही थी, वो पेपर कटिंग तो रियल थी, लेकिन वो पुरानी न्यूज़ थी, 2018 की न्यूज़ थी, क्योंकि हमने सारा विश्लेषण किया इस पर पूरा अपना दोस्तों यहाँ पर आ, जो हमारी टीम है उसके द्वारा विश्लेषण कराया कि है, है क्या चीज़ वो, तो सारी चीज़ हमारे सामने आ गई। देखो सरकारी रिजल्ट से जब हमने चेक किया, क्योंकि सरकारी रिजल्ट वही वेबसाइट है जो आपको बताती है कि एग्जाम कब होगा, एडमिट कार्ड कब आएंगे, तो उसी से ये न्यूज़ माध्यम से पता चला है कि 2018 में जो आपकी वैकेंसी निकाली गई थी उसका दोस्तों जो एग्जाम था, देखो यहाँ लिखा हुआ है जो है SI exam date start 19 दिसंबर 2018 से 13 दिसंबर सॉरी 13 जनवरी 2019, और इसके जो एडमिट कार्ड है देखो वही आपके 9 दिसंबर से आ रहे हैं, सेम चीज़ वही है। और वैकेंसी भी देखो 8619 है। यानी आप ये देखेंगे कि ये जो आप सभी की पेपर कटिंग वायरल की जा रही है ये 2018 की है, ना कि 2024 की। ठीक है, तो वो पेपर कटिंग पूरी तरह फर्जी है, उस पर आपको अपना बिल्कुल दिमाग नहीं लगाना है, क्योंकि अगर आप उस पर ज़्यादा दिमाग लगाएंगे तो आप जो है अपनी जो अच्छी तैयारी है उस पर भी ज़्यादा फोकस नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो हमने इस चीज़ पर दोस्तों पूरी गहनता से जांच की है, पूरी दोस्तों सारी चीज़ों पर फोकस किया है, और डे बाय डे दोस्तों आप सभी को अपडेट भी मिलता रहेगा हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से। तो प्लीज़ सभी से रिक्वेस्ट है कि सही का चयन करें, हमेशा जो है गलत चीज़ को दोस्तों एक बार परखें कि ये रियल है या ऐसे ही हमारा पागल बनाया जाता है, ऑथेंटिक है या इसमें कुछ ना कुछ दोस्तों इसमें हेर फेर किया गया है। तो ऐसा आपके साथ भी हो सकता है। तो एक पल में किसी भी चीज़ को सही या गलत नहीं माने, उसका दोस्तों वहाँ पर एक बार जांच कर लें कि हाँ आखिर है क्या, उसकी एक बार दोस्तों अच्छे से परख लें कि वो चीज़ है या सही है गलत है, ठीक है। तो ऐसे ही दोस्तों आपको अपडेट मिलता रहेगा, तो आप सभी घबराएं नहीं। जब भी कोई होगा चीज़ ऑफिशियल आएगी तो हमारे यूट्यूब चैनल पर आप सभी को बता दिया जाएगा। तो ऐसी न्यूज़ को इग्नोर करें और हमेशा सिर्फ अपने करियर पर सबसे फर्स्ट जो आपका रहेगा, जो फर्स्ट प्रायोरिटी आपकी रहेगी वो रहेगी हार्डवर्क और आप सभी का स्टडी, बस उस पर आप सभी को फोकस करना है। अगर आपने उस पर फोकस कर लिया तो आपका एग्जाम कोई ताकत नहीं रोक सकती है। और ऐसे नमूने जो यूट्यूब पर हमारी कॉपी कर रहे हैं, जो आप सभी को सिर्फ बहला फुसला रहे हैं, सिर्फ आप सभी को बतला रहे हैं, उनकी आवाज़ में सिर्फ दम है, उनके कंटेंट में दम नहीं है, तो ऐसे लोगों को इग्नोर करना है, क्योंकि इस सिर्फ ये लोग कमाने के लिए यूट्यूब पर आए हैं। अगर इनमें दम होता तो एक भी एग्जाम पास करके दिखाते उन्हें अपनी पीडीएफ से, जो ये नहीं कर सकते हैं, क्योंकि जो ये बंदा पीडीएफ बेच रहा है ना, इसका एसएससी जीडी का एग्जाम एक बार भी नहीं निकला है और ये चार पांच बार दे चुका है एसएससी जीडी का एग्जाम। मैं आपको दिखा दूंगा, इसका सारे रिकॉर्ड है मेरे पास, ठीक है। और ये आरपीएफ में अब आया है हाथ आजमाने के लिए, क्योंकि इसको पता है इसने मेरे थंबनेल भी कॉपी किए हैं, सारी चीज़ें कॉपी कर रहा है। तो भाई तेरी ये चीज़ें अब ज़्यादा दिन नहीं चलने वाली है मेरे भाई, समझ जा, क्योंकि अब मैं तेरे खिलाफ एक ऐसी चीज़ देने वाला हूँ ना कि तू यूट्यूब चैनल छोड़ के भागेगा, समझ रहा है। बहुत टाइम से देख रहा हूँ तुझे और इग्नोर कर रहा था, अब इग्नोर नहीं करने वाला हूँ, समझ जा। अगर अगर खुद में दम है तो पहले सही से पढ़ और एग्जाम निकाल, तब जाके यूट्यूब पे अपने ये, ये जो है प्रचार प्रसार करना, क्योंकि किसी दूसरे के नाम पर पीडीएफ बेचना सबसे बड़ी बेवकूफ़ी है और ये वही बंदा कर रहा है, तो ऐसे लोगों से बचना है। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। Thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।